हेलो फ्रेंड्स, जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करे और घर में कोई सब्जी ना हो और कुछ समझ भी ना आए क्या बनाएं, तो झटपट से ये सिर्फ दो बेसिक इंग्रेडिएंट और मसालों के साथ बनाएं चटपटी सी सब्जी। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो इसके लिए मैंने दो प्याज को फाइनली चॉप कर लिया है। आप इसके चार हिस्से करके ऐसे फाइनली चॉप कर लें, चाहे तो आप इसे चॉपर में डाल के फाइनली चॉप कर लें। अभी मैंने एक पैन में बड़ा चम्मच ऑयल चढ़ा लिया है तड़के के लिए, जिसमें हींग, जीरा और राई का तड़का दे देंगे। तीनों का तड़का देने के बाद हम इसमें कटे हुए प्याज डाल लेंगे और उन्हें ट्रांसपेरेंट होने तक सौते कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो सबसे पहले आप देख सकें उसके लिए बेल आइकन को क्लिक कर लें। और अगर रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक भी करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो अब ये देखिए, प्याज सारे अच्छे से फ्राई कर लेंगे और सारे बिखर भी जाएंगे ऑयल में। जब आप इसको मिक्स करते रहेंगे ना तो ये अलग-अलग हो जाएंगे। और इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे करें ताकि प्याज जले नहीं। अभी मैं इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। इससे क्या होगा कि प्याज का भी पानी रिलीज़ होगा और अगला जो इंग्रेडिएंट हम डालेंगे उसका भी पानी रिलीज़ होगा। उसके बाद हम बाकी के मसाले डालेंगे। तो अभी इसको मिक्स कर लेते हैं हम। इससे हल्दी कच्ची भी नहीं रहेगी। अभी मैंने इसमें चार मीडियम साइज के टमाटर फाइनली चॉप करके डाल लिए हैं। नमक डालने से क्या होगा, टमाटर अपना पानी रिलीज़ करेंगे और जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इनको मिक्स कर लेते हैं। इस वक्त फ्लेम को आप बिल्कुल लो रखें ताकि टमाटर जले नहीं और अच्छे से पानी रिलीज़ हो इनसे। तो अभी देखेंगे आप थोड़ी देर में इससे पानी रिलीज़ होने लगेगा। आप देख पा रहे हैं पानी रिलीज़ होने लगा है टमाटर से, ये देखिए। तो बस अब इस वक्त हम इसमें बाकी के मसाले डाल लेंगे। एक टीस्पून मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और एक टीस्पून ही धनिया पाउडर। अभी इन दोनों को भी हम मिक्स कर लेंगे। अब चूँकि हमने नमक पहले डाला था तो टमाटर का पानी ऑलरेडी रिलीज़ हो चुका है, तो हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है और इसमें पानी डाला भी नहीं जाता है फ्रेंड्स। तो अभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और बिल्कुल लो फ्लेम पे ही हम इसे ढक के एक से डेढ़ मिनट तक पका लेंगे, या फिर तब तक जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो ये देखिए टमाटर सॉफ्ट होने लगे हैं और जूसी भी हो गए हैं। देखिए एकदम सारा पानी पानी हो गया है, इसमें अच्छी सी ग्रेवी बन गई है। तो टमाटर को हम मैश कर लेंगे और बस हमें इसको इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। टमाटर मैश होने लगे, टमाटर को मैश करके फ्लेम को ऑफ कर लें और आखिर में आप इसमें गरम मसाला और हरा धनिया काट के डाल लें। अब हम इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे।
तो ये हमारी चटपटी सी टमाटर pyaaj ki chatni तैयार है। अब आप इसे पराठे या रोटी के साथ ऐसे सिंपल ही खाएं, चाहे तो आप इसे दाल में मिला के खाएं, चाहे तो आप इसमें नमकीन भुजिया मिला के खाएं, ये आपकी चॉइस है। वैसे मैं इसमें नमकीन भुजिया मिला के खाना पसंद करती हूँ, बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए, देख सकते हैं आप लुक वाइज भी कितनी टेस्टी बनी है। तो मैं इसको सर्व कर लेती हूँ गर्मा गर्म। तो फ्रेंड्स, आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें। और आप भी जब कुछ चटपटा खाने का मन करे और कुछ समझ ना आए तो ये चटपटी सी चटनी घर पे बनाएं और इसे गर्मा गर्म ही पराठा या रोटी के साथ एंजॉय करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.